हेलो एंड वल्कम एब्रीवन तो आवर यूटुब चैनल जिसका नाम है आक्वा किंग्डम बाय फ्लॉग फिश फार्मिंग और ट्रेनिंग शेंटर में दबाश शिश मिश्रा अब सभी लोगों का दोस्त देरी ने करते हुए चलिए वीडियो के बड़ते हैं दोस्तों बाय फ्लॉग क्या होता है और यह इंडिया में पौपणर क्यों हुआ बाय फ्लॉग एक भज्यानिक और आधुनिक मचली वालन का तक्निक है जिसके मार्दम से हम लोग कम से कम एरिया में पेस्वों का बच्चत करते हुए जादा तादाद में मचली के उपदन कर स करते हैं अगर अच्छे से पूरे information के साथ और सही procedure से करा जाए तो बहुत ही ज्यादा profitable business माना जाता है और इसी कारण से आज ज्यादा से ज्यादा लोग इसमें अपना time और पेसा invest करना चाहते हैं दोस्तों इंडिया में पॉंड कल्चर बायो फ्लॉक से थोड़ा अलग है ज सकते हैं एक particular area में तो stocking density बायो फ्लॉक में करीब करीब दुगना होता है in comparison to pond culture और इसी के कारण पॉंड का production per hectare जहां पे 10 से 15 tone होता है वहीं पे बायो फ्लॉक 20 to 30 tones का production किया जा सकता है बायो फ्लॉक में जो तक्निक यूज होता है वो सीखना बहुत ही सरल और लाबदायक होता है pH और nitrogen दो बहुत important factor है जिसको pond में maintain करने के लिए 25 से 30 दिनों में पानी को flush करना पड़ता है वहीं पे बायो फ्लॉक में जो bacteria होता है वो nitrogen को convert करके protein में और nitrogen और pH level की consistency maintain करने में help करता है बायो फ्लॉक में FCR को नीचे लाने की कोशिस हमेशा रहना चाहिए FCR मतलब food conversion ratio होता है 800 ग्राम की मचलियों की खाना से हम 1 kg तक मचली की उतपारदन कर पाए जो की 0.8 each to 1 ratio होता है और यही हमारा goal रहना चाहिए disease एक factor है जो बायो फ्लॉक में easily control किया जा सकता है साथ ही साथ यह माधियम eco friendly तरीका भी होता है आगे हम इसी के बारे में ज्यादा से ज्यादा detailed जानकारी देंगे particular topic के माधियम से तो दोस्तों चलिए आप लोगों को कुछ बाते हमारे farm के बारे में भी बता देते हैं हम पाँच टैंक के साथ इस शाल जैनवेरी के महिने से सुरुवात किये थे जिनका total water holding capacity करीव 2 लाक लिटर्स का है और हमारा total प्याच टैंकों में से team tank की capacity 50,000 लिटर्स इच है और एक tank जिसके capacity 20,000 लिटर्स और आखरी tank जिसका 10,000 लिटर capacity है दोस्तों फार्म का लोकेशन पूरी ओडिशा में है और बाट मांगला जो मंदीर है उसके पास जी में ही है हमने अपने फार्म के बाउंडरी को टीन से मनाया है और हमारा एक चोटा सा आउट हाउस भी है हमने शबसे पहले 5th March 2020 को करीब 2000 रोहू मचली चोड़ी थी जिसका अपडेट भी हम जल्दी देने वाले हैं उसके बाद लगभग एक हपते के अंदर हमने करीब 500 गिप्ट तिलापिया फिस चोड़े थे जिनकी ग्रोथ बहुत ही अच्छा हुआ है और उसकी साइच के हिसाफ से उनका ग्रोथ बहुत ही बढ़िया हुआ है गिप्ट तिलापिया के बाद हमने करीब 15,000 अमूर कार्प मचली चोड़ा है और उसके बाद एक हपते के अंदर हमने करीब 3,000 सिंगी मचली चोड़े थे और अभी बहुत ही बढ़िया रेजल्ट देखने को मिला उनसर उसके बाद हमने करीब 2,000 रूप चंदा फीस को हमने छोड़ा था और उनकी भी कमाल की गिरोत हुई है हम आप सभी लोगों को ये चीज इसलिए बता रहे हैं ताकि आप में और हमें ज्यादा अंतर ना रह पाए और आप सभी लोगों के सामने ट्रांसपरेंसी मेंटेन होती रहे हम बहुत ही जल्द हर्वेस्टिंग भी करने वाले हैं लेकिन तब तक आप लोगों को हर एक चीज का आप्डेट देते रहेंगे फ्यूचर में हमारा प्लान आगे बढ़ेगा और हम बहुत ही भिर्नप्रावनाली के मचली पालन भी करने जा रहे हैं इसका आप्डेट भी आप लोगों को हम जल्दी से जल्दी दे देंगे हम आशा करते हैं हमारी सबसे पहली वीडियो आप लोगों को जरूर पसंद आया होगा और अगर आप लोगों को पसंद आया तो आप इस वीडियो को लाइक कर दे और हमारी इस चोटे से चैनल को सब्सक्राइब भी कर दे और अपनी शारी दोस्तों को शेर करते ताकि हर एक बंदे तक सही इंफोर्मेशन पहुचा पाए और बेल आइकोन को दबाना बिलकुल भी मत भूलिएगा सबसे इंपोर्टन बात अगर वीडियो पसंद नहीं आया तो आप डिसलाइक बटन को जरूर दबाए और कॉमेंट सेक्षन में हमको जरूर बताए किस तरीके से हम अपने आपको इंप्रूब कर सकें दोस्तों मैंने हमारी फोटसप नंबर फेस्बुक चैनल का लिंक और इंस्टाग्राम हैंडल नीचे दे दिया है और वहाँ पे हम रोजाना बाया फ्लोग के रिगार्डिंग अपडेट करते रहते हैं थोड़ा सा टाइम निकाल के वहाँ पे भी जरूर जाए जल्द ही हम नेक्स्ट वीडियो अप्लोड करेंगे और आप लोगों के पास नहीं और पक्की इंफोर्मेशन लेके आएंगे जल्द ही अलग वीडियो में मिलते हैं तब तक के लिए नमस्ते जेहिं जे भारत